Hello students, Elite Studies Indore के इस यूट्यूब पॉडकास्ट में आप सभी का स्वागत है। MPPSC 2019 पर माननीय उच्च न्यायालय का जो रिज़ल्ट आया है उस पर क्या स्थिति बन रही है इसकी बात करेंगे। साथ ही 2020 मुख्य परीक्षा का क्या होगा और आगे आने वाली परीक्षाओं के संबंध में सारी लेटेस्ट अपडेट्स इस पॉडकास्ट के माध्यम से बताएंगे। साथ ही आपको बता दें, Elite Studies Indore Prince sir की कक्षाएं अब आपको ऑनलाइन भी मिलेंगी। सिर्फ आपको 96855 70712 पर व्हाट्सएप करना है। साथ ही हमारे डिस्क्रिप्शन में जो टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, फेसबुक की लिंक दी गई हैं उन पर भी आपको हमें फॉलो और सब्सक्राइब करना है। सारी टेस्ट सीरीज नोट्स आपको हिंदी और अंग्रेजी दोनों माध्यमों में मिल जाएंगी, इसलिए 96855 70712 Elite Studies Indore Prince sir का ये नंबर हमेशा याद रखिए। अपने दोस्तों को, मित्रों को, सहपाठियों को ज़रूर बताइए, क्योंकि एक क्वालिटी एजुकेशन और जेन्युइन सिलेक्शन प्रोवाइड करने वाला संस्थान है Elite Studies Indore. चलिए आपको बता दें कि MPPSC 2019 पर जो माननीय हाई कोर्ट का जो वर्डिक्ट आया है, जो फैसला आया है, उसमें माननीय हाई कोर्ट ने ये कहा है कि प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा जो है वो फिर से आ, कहना चाहिए इनका रिजल्ट परिणाम तैयार किया जाएगा। मतलब जो पुराने नियम हैं उनके आधार पर अब इसका रिजल्ट तैयार किया जाएगा। तो यहाँ पर अब ये सवाल खड़ा होता है कि क्या जो बच्चे पहले से प्री और मेंस निकाल चुके हैं, मतलब साक्षात्कार देने वाले हैं, उनको भी इस पूरी प्रक्रिया में शामिल होना पड़ेगा। मतलब कि प्री मेंस जो होगा उन बच्चों का जो कि पहले से आ, आ, शामिल नहीं हो पाए थे विवादित नियमों की वजह से, अब वो शामिल होंगे मेंस में, मुख्य परीक्षा में। तो क्या उनके साथ साक्षात्कार दे रहे बच्चों को भी बैठना पड़ेगा? तो दो स्थितियां हैं कि या तो सभी बच्चों का मुख्य परीक्षा करवाई जाए, मतलब री एग्ज़ाम कराया जाए, क्योंकि प्रारंभिक परीक्षा का परिणाम फिर से बनेगा, जो कि विवादित नियम है उनको हटाकर उसके बाद फिर मुख्य परीक्षा सभी की करवाई जाए, पहली स्थिति। दूसरी ये है कि साक्षात्कार दे रहे बच्चों को अलग रखा जाए और जो सिर्फ प्रभावित बच्चे उनका जो है एग्ज़ाम करवा के जो है फिर साक्षात्कार सभी का ले लिया जाए। ऐसा हाई कोर्ट ने अपने डिसीजन में कहीं कुछ भी नहीं बताया है कि प्रक्रिया को किस तरह से करवाना है। उन्होंने सिर्फ इतना कहा है कि जिस आधार पर पहले परिणाम तैयार होते थे पुराने नियमों के आधार पर, उसी आधार पर जो है इसका भी परिणाम तैयार करिए आप। तो अब इसमें प्रारंभिक परीक्षा का रिजल्ट बनेगा। अब इस पर मेरा स्टैंड मैं बता चुका हूँ कि एज अ स्टूडेंट अगर मैं होता तो मैं यही सोचता कि जब मैं प्री मेंस देकर क्वालिफाई होकर साक्षात्कार में पहुंच चुका हूं तो अब मुझे प्री मेंस देने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि मैं ऑलरेडी अपने आप को प्रूव कर चुका हूं। जो बच्चे विवादित नियमों की वजह से शामिल नहीं हो पाए थे, जिनके साथ गलत हुआ, उनको एग्ज़ाम देने की ज़रूरत है और वो सभी के साथ फिर एक कॉमन मेरिट लिस्ट में शामिल होकर साक्षात्कार दें। तो ये मेरा सोचना है, समझना है, मेरा अपना ओपिनियन है। लेकिन हाई कोर्ट ने ऐसा कहीं अपने आदेश में मेंशन नहीं किया है। हाई कोर्ट ने कहा है कि पुराने नियमों के आधार पर परीक्षा का परिणाम तैयार करिए। तो इसमें दोनों स्थितियां हैं। एमपीपीएससी चाहे तो वो फिर से क्या है, प्री एग्जाम की मेरिट लिस्ट जो है रोस्टर के विवादित नियम को हटाकर तैयार करे और फिर से सभी की मुख्य परीक्षा ले ले और साक्षात्कार करवाए, या फिर हो सकता है कि सिर्फ उन्हीं का करवाए जिनको इससे हानि हुई थी, जो इस नियम की वजह से परीक्षा नहीं दे पाए थे। तो इसमें परिस्थितियां दोनों ही हैं और एमपीपीएससी जैसी संस्थाओं के लिए नियमों की बात करना ये तो अपने आप को एक तरह से धोखे में रखना या अफ, आप कह सकते हैं अपने आप को एक तरह से गलतफहमी में रखना है, क्योंकि नियमों की बात वहाँ की जाती है जो नियमों का पालन करते हों। और आप सभी ने देख लिया कि जिस तरह से इन्होंने बच्चों का, अभ्यर्थियों का जो है भविष्य दाव पर लगाया, उनके सपनों को एक तरह से ख़त्म कर दिया है, एक बहुत ही बड़ी शर्म की बात है हमारे राज्य के लिए, हमारे इस राज्य के लिए जहाँ पर इतनी बड़ी संस्थाएं और इतने काबिल लोग जिनमें बैठे हुए हैं, वो ना तो पेपर ठीक से बना पाते हैं, ना उसका रिज़ल्ट ठीक से बना पाते हैं और ना परीक्षाएं ठीक से करवा पाते हैं। मतलब ये कर क्या रहे हैं, एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। तो आप सभी अभ्यर्थी जो भी हैं, सभी को ये एमपीपीएससी जैसी संस्थाओं से जवाब लेना चाहिए। ठीक है, वैसे तो आप जाते हैं तो बड़े आ, कहना चाहिए लाड़ प्यार से जाके हाँ हाँ ठीक है, हो गया, ऐसा है वैसा है, जी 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 करके चले आते हैं। फिर होता ये है कि जितना आपके पास ज्ञान है वो सभी टीचरों से बहस करने में ही खर्च कर देते हैं। कभी आप जाके आयोग के अधिकारियों को भी समझाइए, अपना ज्ञान उन पर भी थोड़ा सा यूज़ करिए। सिर्फ टीचरों पर ही ज्ञान यूज़ करके आपने क्या अभी तक पाया? क्योंकि टीचर ना तो इस प्रदेश का मुख्यमंत्री है, ना वो किसी ऐसे प्रशासन या अधिकारी आ, की पोस्ट पर है कि आपकी कोई हेल्प करे। तो कहने का तात्पर्य ये है कि अपना नॉलेज, अपना ज्ञान वहाँ यूज़ करिए जहाँ पे करना चाहिए आपको। समस्याएं बहुत ज़्यादा हो चुकी हैं एमपीपीएससी अभ्यर्थियों के साथ, और अगर अभी भी आप लोग कहना चाहिए अपने अधिकारों को लेकर, अपनी आ, कहना चाहिए नौकरी को लेकर नहीं जाके तो यकीन मानिए कि इससे बड़ी तो मुझे नहीं लगता कि त्रासदी कह लीजिए कभी MPPSC अभ्यर्थियों के लिए इतनी बड़ी त्रासदी कि जहाँ 19 भी नहीं हुई, 20 भी नहीं हुई, 21 भी नहीं हुई, 22 का भी आपने टाइम टेबल दे दिया। और कहने का मतलब 4 साल से सिर्फ एग्ज़ाम कैलेंडर ही आ रहा है, नौकरी किसी को नहीं मिल रही। और जो जैसे तैसे ले देकर साक्षात्कार तक पहुंची भी थी वो एग्ज़ाम भी रद्द हो गई। तो एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है, आपको सोचना चाहिए। हम इस पॉडकास्ट के माध्यम से सिर्फ आपको एक तरह से जागरूक करने का काम करते हैं, आपके अधिकारों के प्रति सचेत करने का काम करते हैं। आगे इच्छा आपकी है, आप सिर्फ ये करें कि घरों में बैठे रहें, अपने अधिकारों को लेकर या तो बाहर आएँ या फिर आप घरों में बैठे रहें। तो जैसा आपको उचित लगे वो आप कर सकते हैं। देखिए, और यहाँ पर ये भी बात ध्यान देने वाली है कि जो 2020 मुख्य परीक्षा है वो भी अपने समय से आयोजित हो सकती है, क्योंकि इसमें भी किसी तरह की कोई भी न्यूज़ निकल कर नहीं आई है कि इसको 2019 पर जो माननीय हाई कोर्ट का फैसला आया है उसकी वजह से इसको टाला जाएगा या डेट बढ़ाई जाएगी। तो उसकी तैयारी आप प्रॉपर करिए, ठीक है। 2021 थोड़ा सा दूर है, वो बाद में होगी, उसकी भी तैयारी आप करते रहिए। तो फिलहाल अपडेट यही है कि 2019 मुख्य परीक्षा के संबंध में कुछ भी हो सकता है, क्योंकि अब गेंद जो है वो MPPSC और सरकार के पाले में है। ये चाहें तो सभी के एग्ज़ाम्स करवा दें, ये चाहें तो जो मेरिट लिस्ट वाले हैं उनको अलग रख के सिर्फ उन्हीं के एग्ज़ाम्स करवाएं जो कि प्रभावित हुए थे, जो कि वंचित हो गए थे। तो ऐसी स्थितियां बन रही हैं। बाकी मैंने अपना स्टैंड आपको क्लियर कर दिया है कि मेरे हिसाब से क्या हो सकता है, जो कि मैं हर बात पर अपना स्टैंड क्लियर कर देता हूँ, क्योंकि वो एक आदत नहीं है कि हम वेट एंड वॉच वाली स्थिति में रहें हमेशा। और जैसे ही हाई कोर्ट का परिणाम आया तो सब वीडियो बना बना के हम अपडेट देने लग जाएं। लेकिन मैं आपको एक साल पहले से कह रहा था कि ये हाल होगा, तो वो एक साल पहले से मैं अपडेट दे रहा था। और जो तथाकथित लोग हैं वो हाई कोर्ट के निर्णय के बाद आके आपको बढ़िया से अपने व्यूज़ और सब्सक्राइबर्स मेंटेन रखने के लिए, बढ़ाने के लिए क्या कर रहे हैं, आपको बढ़िया आके ज्ञान बांट रहे हैं। तो उनका ज्ञान आप लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, सभी का लेना चाहिए। ज्ञान ऐसी चीज़ है कि वो कोई भी दे सकता है और कोई भी ले सकता है, उसमें किसी भी तरह का कोई एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया या किसी तरह की कोई पाबंदी नहीं है। तो ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि ज्ञान हमें किससे लेना है और किसको देना है।
चलिए, तो ये हो गया बेटा। बाकी मुख्य परीक्षा का भी बता दिया, 2021 का थोड़ा सा वेट एंड वॉच वाली स्थिति है। जहाँ तक विवादित प्रश्नों का सवाल है 2020 के, तो आज हमारी माननीय उच्च न्यायालय में याचिका जो लगाई थी उसके संबंध में हियरिंग है। देखते हैं शाम तक क्या अपडेट आती है। मोस्ट प्रोबेबली इस वीक में सारा का सारा जो भी है आपके सामने क्लियर हो जाएगा कि आपको मौका मिल रहा है 2020 में या नहीं मिल रहा है, क्योंकि सारी स्थितियां, सारी अपडेट्स मैं आपको दे ही चुका हूं और आपके पास ऑलरेडी केस का रिट पिटीशन जो नंबर होता है वो आपको दे रखा है। आप खुद भी स्टेटस चेक कर सकते हैं, कहाँ किस बेंच में है, लाइव देख सकते हैं। तो सारी अपडेट्स आपको भी मिल जाती हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो आने वाली सभी परीक्षाओं की तैयारी के लिए आप अपने दोस्तों, मित्रों, सहपाठियों सभी को 96855 70712 ये हमारा नंबर ज़रूर बताएं। इस पर व्हाट्सएप करना है, डिस्क्रिप्शन में जो लिंक्स दी गई हैं उनको फॉलो और सब्सक्राइब करना है, क्योंकि पूरे मध्य प्रदेश में एक ऐसा संस्थान, एक ऐसा टीचर जो कि सिर्फ और सिर्फ छात्रों के हित की बात करता है और छात्रों के चयन की जिम्मेदारी लेता है। Elite Studies Indore से आप सभी वो पाएंगे जो आप एक एज अ स्टूडेंट एक्सपेक्ट करते हैं, चाहे वो हिंदी माध्यम हो, अंग्रेजी माध्यम हो। आप हमारे नोट्स, टेस्ट पेपर्स, कक्षाएं सब कुछ आप ऑनलाइन भी प्राप्त कर पाएंगे। धन्यवाद।